प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में बैंक अकाउंट चेंज करना बहुत ही सरल हो गया है। पहले किसानों को बैंक अकाउंट चेंज करने के लिए तहसील में चक्कर लगाने पड़ते थे, लेकिन अब सरकार ने पीएम किसान योजना का पैसा किसानों को आधार बेस पर दे रही है। यानी जिस किसान के बेनिफिशियरी स्टेटस में पेमेंट मोड आधार शो कर रहा है, वह किसान अपना बैंक अकाउंट आसानी से अड़तालीस घंटे के अंदर चेंज करवा सकता है। किसान को बैंक में जाकर एक छोटा सा फॉर्म एनपीसीआई लिंक का देना होगा और आसानी से आप मनचाहे बैंक में पैसा ले सकते हैं अगर आप पीएम किसान योजना के लाभार्थी किसान हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम बताना चाहते हैं कि अगर आप अपने मोबाइल से घर बैठे, यानी अगर आप पेटीएम पेमेंट्स बैंक का यूज़ करते हैं तो वहां पर आप अपने मोबाइल में पेटीएम पेमेंट्स बैंक में भी पीएम किसान योजना का पैसा ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं किसी दूसरे बैंक में पैसा लेना तो आप बैंक में जाकर एक एनपीसीआई लिंक का फॉर्म देकर आसानी से बैंक अकाउंट चेंज करवा सकते हैं अड़तालीस घंटे के अंदर। और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप पेटीएम पेमेंट्स बैंक में पीएम किसान योजना का पैसा किस प्रकार ले सकते हैं। अगर आपको किसी दूसरे बैंक में पैसा मिल रहा है तो आप पेटीएम पेमेंट्स बैंक में भी पैसा ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आधार कार्ड की वेबसाइट पर आ चुका हूँ। यहाँ पर आधार कार्ड की वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया जाता है आधार सर्विसेज का, इस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर किसान का आधार नंबर डालना होगा, जैसे कि यहाँ पर मैं मेरा आधार नंबर डाल लेता हूँ। और सबसे पहले मैं चेक कर लेता हूँ कि मेरे आधार कार्ड के साथ एनपीसीआई लिंक है, कौन से बैंक में लिंक है, कब से लिंक है, उसे मैं अब आपको पेटीएम पेमेंट्स बैंक में बदल कर दिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैं आधार लिंकिंग स्टेटस पर क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको check Aadhaar banking linking status यहाँ पर आ चुका हूँ। अब यहाँ पर किसान का आधार नंबर डालना होगा। फिलहाल मैं मेरे आधार नंबर यहाँ पर डाल लेता हूँ और इमेज कोड दिखाया गया है, इमेज कोड नीचे है वो मैं डाल लेता हूँ। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको इमेज कोड नंबर डालना होगा, फिर सेंड ओटीपी पर क्लिक करना होगा। जैसे आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करोगे तो आपके आधार में रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होगा। ओटीपी प्राप्त होने के बाद यहाँ पर आपको ओटीपी दर्ज करना होगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल के अंदर मेरे आधार नंबर पर एक ओटीपी आ चुका है जो आधार में रजिस्टर है। ओटीपी मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ और मैं चेक कर लेता हूँ कि मेरे आधार कार्ड के साथ एनपीसीआई लिंक है वो कौन से बैंक में है। तो यहाँ पर मैं जैसे ही सर्च कर लेता हूँ तो congratulation your Aadhaar bank mapping has been done, यानी आधार के साथ मेरा जो बैंक है वो जुड़ा हुआ है। अब कौन सा बैंक है वो यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर कंग्रेचुलेसन लिखा हुआ है और नीचे की तरफ आप जैसे स्क्रॉल करोगे तो बैंक लिंकिंग स्टेटस एक्टिव है और बैंक लिंकिंग डेट देख सकते हैं दो हज़ार सोलह में मेरा बैंक यहाँ पर ऐड हुआ था और बैंक ऑफ बड़ौदा यहाँ पर जुड़ा हुआ है। अब मुझे इस बैंक में पैसा नहीं लेना है, मुझे लेना है पीएम किसान योजना का पैसा पेटीएम पेमेंट्स बैंक में, जिस पर मैं यूपीआई ट्रांजेक्शन करता हूँ और साथ में मुझे पेटीएम पेमेंट्स बैंक में अच्छी खासी सर्विस मिल जाती है, तो वहाँ पर मैं चेंज करना चाहता हूँ। अगर आप भी चेंज करना चाहते हैं या फिर किसी दूसरे बैंक में चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो अब मैं मेरे मोबाइल में आ चुका हूँ। यहाँ पर आप स्टेप बाय स्टेप देखिएगा मैं किस प्रकार अपना बैंक चेंज करता हूँ पीएम किसान योजना के अंदर और यहाँ पर पेटीएम पेमेंट्स बैंक ऐड करता हूँ। तो यहाँ पर मैं पेटीएम का जो ऐप है इसे ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर जो स्क्रीन लॉक लगाया गया है इस ऐप के अंदर मैं इसे पासवर्ड लगा देता हूं और यहां पर आप स्टेप बाय स्टेप देख लीजिएगा। यहां पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाता है। यहां पर इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब स्टेप बाय स्टेप देख लीजिए आप किस प्रकार चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया जाता है पेटीएम बैंक का, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा या फिर आप ऊपर सर्च करते हैं पेटीएम बैंक। अगर आप पेटीएम बैंक में खाता ओपन कर रखे हैं तो यहाँ पर भी आप पैसा ले सकते हैं। अब यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड और जो फिंगरप्रिंट आपने जो भी लगा रखा है इसे ओपन करना होगा। पेटीएम बैंक ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। एक ऑप्शन दिया जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल सर्विसेज का। इस ऑल सर्विसेज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसा कि यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसा कि saving account, fix deposit, Paytm wallet. अब यहाँ पर आपको गवर्नमेंट स्कीम का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, enrol for DBT benefit transfer, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। यानी जितना भी सरकारी योजना का पैसा आता है वो अगर आप लेना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कीजिएगा। मैं इस पर जैसे क्लिक कर लेता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गैस सब्सिडी का, मनरेगा का पैसा, ओल्ड एज पेंशन का, स्कॉलरशिप का, वेलफेयर स्कीम का, सभी प्रकार की जितने भी योजनाएं हैं, यानी pm kisan का पैसा, पीएम आवास योजना का पैसा अगर आप अपने इस बैंक में लेना चाहते हैं, यानी पेटीएम पेमेंट्स बैंक में लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप ले सकते हैं। अब यहाँ पर आपको नीचे प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यानी लिंक योर अकाउंट, यानी अगर आप लिंक करना चाहते हैं, यानी इस बैंक में पैसा लेना चाहते हैं तो क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन है। पहले से अगर आपके कोई भी बैंक में खाता लिंक नहीं है, यानी डीबीटी एनपीसीआई लिंक नहीं है तो इस पर क्लिक करना होगा। अगर पहले किसी दूसरे बैंक में है, अब आप इस बैंक में लेना चाहते हैं पेटीएम पेमेंट्स बैंक में, तो इस पर क्लिक करना होगा। तो फिलहाल यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको रिक्वेस्ट सबमिटेड हो चुकी है। अब यहाँ पर आपको अड़तालीस घंटे का समय लगेगा, यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना होगा। और यहाँ पर आप फिर से उसी ऑप्शन पर आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अकाउंट लिंकिंग रिक्वेस्ट पेंडिंग, यहाँ पर आपको एक या दो दिन का समय लगेगा। फिर आपका जो अकाउंट है वो वेरीफाई हो जाएगा और आपका डीबीटी लिंक होने के बाद जितना भी सरकारी योजना का पैसा आएगा वो आपको पेटीएम पेमेंट्स बैंक पर आ जाएगा। इसी प्रकार आप मात्र अड़तालीस घंटे के अंदर pm kisan योजना का बैंक अकाउंट चेंज कर सकते हैं और अपनी पेटीएम पेमेंट्स बैंक में पैसा ले सकते हैं। अगर आप किसी दूसरे बैंक में लेना चाहते हैं तो वहाँ पर जाकर आपको आधार कार्ड के साथ छोटा सा फॉर्म देना होगा। अगर आपको मेरे द्वारा अपडेट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद किसान भाइयों।